सर्दी में गर्मी में जाड़े में बारिश में तुझे मेरा तुझे मेरा होना। मेरे।
लाखों आशिक मर जाते हैं तेरी एक मुस्कान में।
हाय एवरीवन, मैं हूँ रीना। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Reena ki duniya। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के सामने फिर से Winter styling tips और हैक लेके आई हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आ, मैं आप सभी को सबसे पहले दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमें हमारा जो पिछले वाला वीडियो है विंटर वेडिंग आउटफिट्स उसे इतना प्यार किया, इतना सराहा, तो आप सभी को दिल से thank you. तो आज की वीडियो है ये भी विंटर, इस पर ये भी Winter styling tips है प्लस हैक्स है। तो चलिए बिना देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है, तो please like my video, share and subscribe. तो चलिए बिना देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टाइल है, इसमें मैंने यहाँ पे सेम वाइट शर्ट, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आप देख देख के पक चुके होंगे कि ये शर्ट मैंने कितने बार यूज़ किया है। बट क्या करूँ, ज़्यादा कपड़ा लेने से अच्छा है कि आप अपने कपड़े को रीयूज़ करके एक नया नया स्टाइल क्रिएट कर सकती हैं। तो मैंने सेम इस शर्ट को यहाँ इस इसे मैंने जीन्स के साथ पेयर अप किया। तो ये एक नॉर्मल है, शर्ट के साथ जीन्स तो हर कोई पेयर करता है। बस यहाँ पे मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पे ऊपर से उलन टॉप को पहना है। ये उलन टॉप को मैंने उस वाइट शर्ट के ऊपर पेयर अप किया है। ये उलन टॉप आपने मेरे पिछले वीडियो वेडिंग वाले वीडियो में देखा होगा, मैंने इसे एज अ ब्लाउज़ या एज अ क्रॉप टॉप के जैसा यूज़ करती हूँ। ये एक उलन टॉप्स है, तो मैंने इसे वाइट शर्ट के ऊपर ये तो ये है मेरा पहला लुक। मैंने अपने वाइट शर्ट को क्रॉप उलन टॉप के साथ पेयर अप किया है। एक्चुअली ये टॉप मैंने एक वेबसाइट में देखा था इस तरह से। आजकल ये आ, बहुत ट्रेंड में है शर्ट के ऊपर क्रॉप टॉप, तो मैंने थोड़ा सा दिमाग <laughs> लगाया और यहाँ हैक यूज़ किया। मैंने अपने वाइट शर्ट को इस इस उलन टॉप के साथ पेयरअप किया, तो एक तरह से एक नया टॉप बन के तैयार हो गया है। साथ में मैंने गले में इस तरह से स्कार्फ को नॉट बांधा, तो ये एक हमारा stylish लुक तैयार है। नेक्स्ट मैंने सेम स्कार्फ को एज अ हेयर बैंड के जैसा यूज़ किया हुआ है और बचे हुए फैब्रिक को आगे लाके मैंने इस तरह से गले में लपेटा, तो ये एक चोकर जैसा इल्यूज़न क्रिएट हो रहा है। तो ये है मेरा सेकेंड लुक। I hope आपको पसंद आ रही होंगी। मैंने यहाँ पे जीन्स की जगह पे प्लाजो पेयर अप किया। एक्चुअली पर्सनली कहूँ तो मुझे प्लाजो ज़्यादा पसंद है, उलन प्लाजो, क्योंकि ठंडे के मौसम में आप इसके नीचे थर्मल वेयर भी पहन सकते हैं। अगर ज़्यादा सर्दी हो तो इस तरह से आप वार्म भी रह सकते हैं और stylish भी। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने जीन्स का जो शर्ट है इस तरह से उसे पेयर अप किया है। आप अपने उलन टॉप को आगे में हल्का सा फोल्ड करके आपका जो शर्ट का जो फैब्रिक है वो अगर विजिबल होगा हाथों में तो एक नया लुक क्रिएट होगा। तो आप देख सकती हैं यहाँ पे मैंने येलो कलर का उलन टॉप पहना और उसे सामने में हल्का सा हाथों में फोल्ड करके मैंने जीन्स वाले जो शर्ट है उसे विजिबल किया है।
नेक्स्ट लुक के लिए मैंने इस, आप देख सकती है जिस मैंने स्वेटर वेयर किया है, इसको <laughs> मैंने क्या किया, इसे मैंने रिवर्स कर दिया। एक्चुअली आगे में यहाँ पे इस तरह से कुछ काम है, देखिए आप, ये आप दिख रहा है यहाँ पे इस तरह से ये डिज़ाइन है और पीछे प्लेन है। तो मुझे चाहिए था कि मेरे कुछ गले तक आ, वैसा मैं नीचे बेस पहनूं जो कि मेरे गले तक आए। तो मैंने क्या किया, इस तरह से वी गला मैंने बहुत बार पहना है तो उसको मैंने जस्ट रिवर्स कर दिया। रिवर्स करने के बाद एक ये हाई नेक वाला पैटर्न बन गया है। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे ये कलरफुल श्रग डाला। चूँकि मेरा जो श्रग है वो कलरफुल है तो मैं चाहती थी कि जो मैं अंदर पहनूँ वो प्लेन हो और एक सॉलिड कलर में है। तो इस तरह से मैंने इसे रिवर्स करके एक नया लुक क्रिएट किया है।
बात करूँ बॉटम की तो नीचे मैंने यहाँ पे सिल्वर कलर के प्लाजो को पेयर अप किया है। साथ में मैंने शूज़ भी पहना है, सिल्वर कलर के इयरिंग को पहना है। तो इस तरह से आप एक stylish लुक को क्रिएट कर सकती हैं। नेक्स्ट लुक के लिए यहाँ पे हमने श्रग को हटा के सिल्वर कलर के कोट को पेयर अप किया है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे एक मोनोक्रोमैटिक लुक को क्रिएट किया है। मोनोक्रोमैटिक मीन्स ऊपर से नीचे सेम कलर के कपड़े को पहनना। तो आप भी इस तरह से मोनोक्रोमैटिक लुक को क्रिएट करके एक stylish और कंफर्टेबल लुक पा सकती हैं। ये प्लाज़ो मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है, तो आप भी इस तरह के प्लाज़ो लोकल मार्केट से ले सकती हैं। कानों में यहाँ पे मैंने स्टड्स इयरिंग पहना है। नेक्स्ट मैंने उस सिल्वर कोट को हटा के इस जीन्स जैकेट को डाला, बट ये जीन्स मेरे सिल्वर कलर के प्लाजो के साथ नहीं जा रहा था, तो मैंने उसे चेंज करके ब्लैक कलर के प्लाजो के साथ पेयर अप किया। तो ये भी एक अच्छा लुक क्रिएट हो रहा है। आप प्लाजो की जगह पे नीचे जीन्स भी डाल सकते हैं, तो ये भी एक अच्छा, बहुत अच्छा मोनोक्रोमेटिक लुक क्रिएट हो सकता है। बट मुझे प्लाजो में ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है, तो इसलिए मैंने प्लाजो के साथ पेयर अप किया। फिर मैंने सेम प्लाजो को अपने एक उलन कुर्ती के साथ पेयर अप किया है, तो ये भी एक बहुत ही कंफर्टेबल लुक है। पर्सनली ये मेरा फेवरेट लुक है, मैं ज़्यादातर विंटर में इस लुक को क्रिएट कर सक करती हूँ। तो इस तरह से आप अपने प्लाजो को कोई भी उलन कुर्ती जो शॉर्ट है तो आप उसे पेयर अप करके एक stylish लुक क्रिएट कर सकती हैं। आफ्टर that मैंने यहाँ पे स्टोल को एज अ जैकेट की तरह यूज़ किया है। आपके पास कोई भी अगर एम्ब्रॉयडरी स्टोल हो या शॉल हो, आप इस तरह से कंधे में रैप करके फिर उसे एक बेल्ट के साथ आप अगर पेयर अप करेंगे तो एक बहुत ही stylish और मॉडर्न लुक क्रिएट हो जाता है। तो इस तरह से आप वार्म भी रहेंगी, देखने में भी stylish है और ये बहुत ही कंफर्टेबल है। तो इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट शॉल को आप अपने ड्रेस के साथ मैच करके इस तरह से आप एक जैकेट वाला लुक को क्रिएट कर सकती हैं।
आप चाहे तो अपने उलन कुर्ती को समर वाले स्कर्ट के साथ भी पेयर अप कर सकती हैं। जैसे यहाँ पे मैंने अपना जो ये मरून कलर का जो स्कर्ट है, मैंने इसे अपने उलन कुर्ती के साथ पेयर अप किया है। नीचे में मैंने वार्म लेगिंग्स भी पहना है, शूज़ भी पहना है। तो इस तरह से आप गर्म भी रहेंगे और stylish भी लुक क्रिएट होगा। तो आप रिसेंटली मैंने इस तरह के लुक को क्रिएट करके एक वेडिंग को भी अटेंड किया है। तो इस तरह से आप अगर लुक को क्रिएट करती हैं तो आप वार्म भी रहेंगे और stylish भी रहेंगे। आप चाहे तो इसके साथ स्टोल भी ले सकती हैं। तो I hope आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आए तो please please give a big thumbs up, like, share and subscribe.